दोस्तों इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि URL shortener website में कैसे आप कुछ इस तरीके का लोगो लगा सकते हो एंड मेनू लगा सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पे पेजेस वगैरह कैसे लगा सकते हो एक URL shortener website में, इसके बारे में ही डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली फर्स्ट देख लेते हैं लोगो कैसे आप अपना URL shortener website में लगा सकते हो कुछ इस तरीके से। तो लोगो लगाने के लिए एक लोगो पहले से रेडी कर लेना है। उसके बाद आपको ब्लॉगर डॉट कॉम पे विजिट कर लेना है, कहीं से भी एक लोगो का यूआरएल बनाना है। अगर आपके पास वर्डप्रेस साइट है तो वहां से भी बना सकते हो, या तो ब्लॉगर साइट है तो ब्लॉगर साइट में जाके भी आप बना सकते हो इसे। ब्लॉगर डॉट कॉम में आके एक अकाउंट क्रिएट कर लो और यहाँ से सिंपली अपलोड कर दो पोस्ट सेक्शन में। देखो ये जो है पोस्ट सेक्शन में मैं इस लोगो को अपलोड करके रखा। तो अपलोड करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो एक लिंक मिलेगा। इस लिंक को क्या करना है, आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है ना। कॉपी करने के बाद URL shortener website में आपको विजिट करना है। उसके बाद सेटिंग सेक्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद फिर से सेटिंग्स पे आना है, उसके बाद डिजाइन पे जाना है। डिजाइन पे जाने के बाद यहां से यहां पे देख सकते हो लोगो यूआरएल। लोगो यूआरएल पे आप जो यूआरएल कॉपी किए थे उसको यहां पे जस्ट पेस्ट कर दो। पेस्ट करने के बाद सेव पे क्लिक कर दो। सेव पे क्लिक करने के बाद आप व्यू करोगे तो ये लोगो मिल जाएगा। देखो ये जो लोगो है वो आ जाएगा। बहुत ही सिंपल एंड आसान तरीके से आप अपना URL shortener website में लोगो इस तरीके से लगा सकते हो। सिमिलर तरीके से आप यहाँ पे फेविकन का यूआरएल भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक फेविकन का यूआरएल डाल देता हूँ। तो डायरेक्टली ब्लॉगर में फिर से आएंगे, न्यू पोस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे फेविकन का इमेज है उसको अपलोड करना है। तो कैसे अपलोड करोगे, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ब्राउज कर लेंगे और यहाँ से जाएंगे फेविकॉन पे और यहाँ से बहुत सारा फेविकॉन हम यहाँ पे क्रिएट करके रखे, तो एक फेविकॉन को अपलोड कर लेता हूँ। सो यहाँ पे बेसिकली देखो फेविकॉन आ चुका है। तो इसका यूआरएल मुझे लेना है, तो यहाँ से मैं यूआरएल को ले लेता हूँ, कॉपी कर लिया और यहाँ पे यूआरएल को कॉपी करने के बाद यहाँ पे फेविकॉन यूआरएल है तो इसमें पेस्ट कर देंगे। उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो फेविकॉन आ चुका है। सो पहले फेविकॉन लगा हुआ नहीं था तो अभी आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप फेविकॉन भी लगा सकते हो। अब देखो पेजेस कैसे क्रिएट करोगे, यहाँ पे देखो पेज सेक्शंस है, इसके बाद यहाँ पे लिस्ट है, लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो तमाम पेज यहाँ पे ऑलरेडी बना बना हुआ है। तो यहाँ पे एक एक करके सेट करते हैं, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट पेज, ये वाला पेज में क्या है, यहाँ पे देखो एडवर्टाइजमेंट वाला जो पेज है यहाँ पे please find out the advertisement rate table, आप अपना वेबसाइट का एडवर्टाइजमेंट रेट टेबल यहाँ पे दिखा सकते हो। तो कितना आप पे करोगे एडवर्टाइजमेंट के लिए वो यहाँ पे आप शो करा सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे जाके आप चेंज भी कर सकते हो, इस पे क्लिक करके यहाँ पे जाके आप जो भी चेंज करना है यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है ना। तो बेसिकली एडवर्टाइजमेंट पेज के बारे में हो गया। अब पब्लिशर रेट्स, इस पे क्लिक करके भी पब्लिशर रेट्स को भी आप क्या कर सकते हो। ये जो है पब्लिशर रेट दिखाता है, तो पब्लिशर रेट को चेंज कैसे करोगे? पब्लिशर रेट चेंज करना बहुत ही आसान है। यहाँ पे पे आउट रेट्स पे जाना है और यहाँ पे जाके आपको पब्लिशर्स रेट को चेंज करना है, ठीक है ना। यहाँ पे बेसिकली देखो पे आउट रेट पे जाओगे, इंटरस्टिशियल यहाँ पे आ जाना है और यहाँ पे चेंज करना है। सो इसके बाद फिर से आ जाते हैं पेज सेक्शंस पे। यहाँ पे देखो डीएमसीए एक ऑप्शन है, तो इस पेज में कुछ है नहीं, तो इसमें कैसे आप ऐड करोगे? यहाँ पे डीएमसीए पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे डीएमसीए पेज मैं ऐड करूंगा। यहाँ पे मैं मेरा पुराना साइट जो है उससे मैं डीएमसीए पेज को कॉपी कर लेता हूँ और वहां पे पेस्ट कर दूंगा। सो यहाँ से मैं कॉपी कर लिया और डीएमसीए अगर कोई करता है तो आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। आ, मैं रिकमेंड करूंगा कि एक मेल आईडी दे देना डीएमसीए पेज में, अगर डीएमसीए आता है मेल मिल जाएगा तो अच्छा ही रहेगा आपके लिए भी। कंट्रोल वी से पेस्ट करना होगा। यहाँ पे साइट का नाम मैं दे दिया टीएफयू शॉर्ट, टीएफयू शॉर्ट था, अभी मैं इसको टीएफयू शॉर्टी करके ये साइट बनाया, तो यहाँ पे टीएफयू शॉर्टी। अब यहाँ पे देखो ज्यादा कुछ करने का नहीं है, सेव कर देंगे। तो यहाँ पे अब रिफ्रेश कर लेते हैं, डीएमसीए पेज देखो आ गया, ठीक है ना। कुछ इस तरीके से आप डीएमसीए पेज को क्रिएट कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे बहुत ही छोटा-छोटा दिख रहा है, कंट्रोल ऑल कर लो, आ, साइज को थोड़ा बढ़ा देते हैं, 12 कर देते हैं, 14 कर सकते हो, 12 या 14 कर सकते हो, तो इसको सेव कर देते हैं और इसमें रिफ्रेश कर लेते हैं। देखो अब ठीक लग रहा है। तो ऐसे आप आ, अपना आ, हिसाब से इसको कर लेना कस्टमाइज। आ, इसके बाद देखो प्राइवेसी पॉलिसी जो है, प्राइवेसी पॉलिसी में भी कुछ नहीं है, तो मैं पुराना साइट से इसका प्राइवेसी पॉलिसी को उठाता हूँ। सो यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ प्राइवेसी पॉलिसी पेज को। तो प्राइवेसी पॉलिसी पेज को भी मैं कॉपी कर लिया और यहाँ पे आ गया और कंट्रोल we से पेस्ट करेंगे। सो यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी वाला पेस्ट हो चुका है। उसके बाद फिर से सेव पे क्लिक करेंगे तो प्राइवेसी पॉलिसी पेज भी आ जाएगा। देखो प्राइवेसी पॉलिसी पेज भी यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे देखो टर्म्स ऑफ यूज पेज, इसको भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखो टर्म्स ऑफ यूज है, तो इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आके पूरा कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल we से पेस्ट करेंगे।
ठीक है, यहाँ पे एक बार और देख लेते हैं, कुछ दिक्कत तो नहीं है। ओके, अब सेव कर लेते हैं। तो देखो टर्म्स ऑफ यूज पेज भी यहाँ पे आ जाएगा।
तो ये रहा कैसे आप इंपॉर्टेंट पेज क्रिएट करोगे। अब मैं बात करता हूं कि मेन मेनू यहाँ पे कैसे लगा सकते हो एंड फुटर में जो मेनू है ये कैसे लगा सकते हो। फर्स्ट बात कर लेते हैं मेन मेनू कैसे लगा सकते हो। सो मेन मेनू लगाने के लिए आपको डायरेक्टली मेनू मैनेजर पे जाना है। यहाँ पे देख सकते हो मेन मेनू है एंड फुटर मेनू है। मेन मेनू लगाने के लिए आपको इस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो home page, publisher rates, blogs, login, sign up, dashboard, payment proof, ये सारा ऑप्शंस ऐड है। दैट्स वाई यहाँ पे ये भी शो कर। बाकी यहाँ पे कैसे ऐड करोगे कोई भी मेनू, यहाँ पे देख सकते हो टाइटल देना है मेनू का। लाइक मान लो कि मैं पेमेंट प्रूफ कैसे ऐड किया, तो बेसिकली यहाँ पे क्या करेंगे, टाइटल दे देंगे पेमेंट प्रूफ। ओके, उसके बाद लिंक पे आप क्या ऐड करो, पेजेस एक बना लिया पेमेंट प्रूफ के नाम से, उस पेज का जो लिंक है वो मैं यहाँ पे ऐड किया। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे कि जो पेज मैं क्रिएट किया था पेमेंट प्रूफ नाम से, उस पेज का लिंक ही यहाँ पे लगा दिया। उसके बाद देखो यहाँ पे विजिबिलिटी है, तो विजिबिलिटी को मैं ऑल कर दिया। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दिया। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका मेनू आ जाएगा। तो बहुत ही आसान एंड सिंपल है, बस आप एक बार ट्राई कर लो, बहुत ही इजीली आप मेन मेनू को लगा सकते हो। अगर आप फुटर मेनू लगाना चाहते हो, तरीका सेम ही है, बस आपको यहाँ पे आना है मेनू मैनेजर पे, फिर से फुटर मेनू पे क्लिक कर देना। फुटर मेनू पे क्लिक करते ही आप देखोगे तीन मेनू मैं ऐड किया, बट दो ही मेनू यहाँ पे शो कर रहा है। देखो privacy policy and terms of use, ये दो पेज ही शो कर रहा है एंड थर्ड जो डीएमसीए वाला पेज मैं ऐड किया वो शो नहीं कर रहा है, इस थीम में शो नहीं कर रहा है। इस थीम में दो ही मेनू सपोर्टेड है जो कि फुटर में आप लगा सकते हो, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद बात करते हैं आप ब्लॉग जो सेक्शंस है, देखो यहाँ पे ब्लॉग एक सेक्शन है। ब्लॉग सेक्शन में पोस्ट को ऐड करने के लिए आपको डायरेक्टली यहाँ पे देख सकते हो ब्लॉग वाला मेनू है, तो इस पे क्लिक कर देना है और पोस्ट लिस्ट इस पे क्लिक कर देना है, तो आपका जितना भी पोस्ट आप करोगे वो यहाँ पे शो होगा। बट अभी तक मैं कोई भी पोस्ट नहीं किया, दैट्स वाई यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो आप अगर ब्लॉग में पोस्ट करना चाहते हो तो ऐड पोस्ट पे क्लिक करके यहाँ पे टाइटल, उसके बाद पब्लिश्ड जो है येस करके, उसके बाद आपको शॉर्ट डिस्क्रिप्शन देना है, आपका जो भी पोस्ट करना है यहाँ पे लिखना है करके आप पोस्ट कर सकते हो। तो ऐसे आप, आ, ब्लॉग पोस्ट कर सकते हो। So that's it for today's video. I hope कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है। अगर हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो एंड techforu चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और भी किसी एक्साइटिंग वीडियो के साथ। Till then have a great day, bye bye and take care.